Hey guys, welcome back to my channel Bansal Biology. जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने NATIONAL INSTITUTE OF SCIENCE EDUCATION AND RESEARCH की वेबसाइट ओपन कर रखी है। यहाँ से पीएचडी के लिए एंड Integrated MSc Ph.D. के लिए जो नोटिफिकेशन है वो आया है। आज हम दोनों के बारे में बात करने वाले हैं। पीएचडी के लिए कब से बात करेंगे और Integrated Ph.D. के लिए कब से बात करेंगे, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको बता दूँगी टाइमिंग्स। तो अगर हम यहाँ पर देखें, सबसे पहले अगर मैं Integrated MSc Ph.D. की बात करूँ तो यहाँ पर ये जो नोटिफिकेशन है 10 तारीख को आया था। ये सारे के सारे जो स्कूल्स हैं, biological science, chemical science, mathematical science, physical science, इन सब के लिए यही है। अगर हम यहाँ पर इनके बारे में जानने की कोशिश करें तो इनकी एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है। इसमें एलिजिबिलिटी होगी कि bachelor's degree in branch of biology, life science और इक्विवेलेंट प्रोफेशनल डिग्री, यानी कि आपके पास बैचलर्स डिग्री हो सकती है लाइफ साइंस में, बायोलॉजी में। अब वो कोई भी लाइफ साइंस इन्होंने बोल दिया तो यानी कि कोई भी जो बायोलॉजी की फील्ड है, कोई भी बायोलॉजी की फील्ड है वो अप्लाई कर सकते हैं। B pharma, B B S C, B S C agriculture, M B B S, B E, B tech वाले कोई भी स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, बस मिनिमम 60% मार्क्स आपके होने चाहिए। अगर हम यहाँ पर देखिए, candidates who are appearing in their final examination for bachelor's degree can also apply, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर देखिए आपके पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, आपके पास कोई भी एक नेशनल लेवल एग्जाम होना चाहिए, भले वो जैम हो, गेट हो, CSIR हो, ये सारे में से कोई भी यहाँ पर क्या होना चाहिए, नेशनल, अ, एक एग्जाम आपने क्लियर कर रखा होना चाहिए बायोलॉजिकल साइंस वालों के लिए। इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें तो मेन एरिया ऑफ रिसर्च भी इन्होंने बता रखा है कि क्या यहाँ पे चल रही है NISER में, तो आप वो देख सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा कि शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, उसके बाद यहाँ पर will be called for test, test होगा और उसके बाद आपका इंटरव्यू रहने वाला है। अगर हम यहाँ पर देखिए, इसके आगे देखिए, all candidate called for the test interview will be paid to and fro single, uh, single second sleeper class railway fare. तो ये बहुत अच्छी बात है कि आपको रेलवे फेयर दे रहे हैं जिनको भी वो टेस्ट और इंटरव्यू के लिए बुलाने वाले हैं। तो इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें, candidates with GPA and qualifying degree may need to produce the conversion note, वो आपको कन्वर्जन नोट वगैरह देना पड़ेगा, आपको अप्लाई करना है। इसके बाद अगर हम डेट्स देखें तो लास्ट डेट थर्टीएथ अप्रैल है, बहुत थोड़े से ही दिन बाकी हैं, तो फटाफट अप्लाई कर लीजिएगा गाइस। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स जो होंगे 5 से लेकर 16 मई तक आपको बता दिया जाएगा। उसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें आपका जो इंटरव्यू रहने वाला 25 से 26 मई के बीच में रहने वाला है। यहाँ पर आपको सारे लेटर्स वगैरह मिल जाएँगे, जितनी भी चीज़ें होंगी, तो आप ये सारी जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सब यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है कि आप कौन-कौन से एग्ज़ाम आपने क्वालिफाई करा होना चाहिए, इन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन किया हुआ है। अगर आपके क्वालिफाई हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। पीएचडी का अगर हम देखें तो पीएचडी का भी बायोलॉजिकल साइंस वालों के लिए यहाँ पर है। अगर हम देखें अगस्त से इनका शुरू होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके 60% मिनिमम मार्क्स होने चाहिए। M tech, masters, M pharma, agriculture, biology, कोई भी फील्ड, कोई भी फील्ड वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं।
इसके अलावा इन्होंने यहाँ पर क्या बोला है, अगर हम आगे चलें तो इसके अलावा इन्होंने बोला है कि आपने एटलीस्ट वन एग्जाम क्वालिफाई किया होना चाहिए। CSIR हो सकता है, गेट हो सकता है, जेस्ट हो सकता है, जी पैट हो सकता है, डीबीटी हो सकता है, ICMR हो सकता है, TIFR हो सकता है, या फिर कोई भी एग्जाम हो चलेगा, आपका होना चाहिए क्लियर। इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें और इसके बाद आगे चले आगे चले आगे चले, the cut off marks for national examination such as this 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 will be further decided. वो फिर वो डिसाइड करेंगे कि उनको लेना है कि नहीं लेना है, क्या मार्क्स रखेंगे, वो सब उनकी इच्छा है। अगर हम देखें student having inspired doctoral fellowship only without qualifying any of the above mentioned national level written examination will not be considered for admission for PhD। तो ये जो ऊपर मेंशन्ड एग्जाम है वो तो क्लियर होने ही चाहिए। आपको यहाँ पर मिलेगी, अ, इस फेलोशिप जो आपको इंस्टीट्यूट फेलोशिप मिलेगी NISER की तरफ से, वो 31,000 दो साल के लिए होगी, फिर 35,000 तीन साल के लिए रहने वाली है। अगर एक्सटर्नल फेलोशिप होगी तो एक्सटर्नल जो फेलोशिप आपको मिलती है वो आपको मिलेगी। ये सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखी है। फिर रिसर्च एरियाज इन्होंने सारे बता रखे हैं, बायोलॉजिकल साइंसेज वालों के लिए क्या-क्या रहने वाले हैं, ये सारी चीज़ें इन्होंने बता रखी है। So each and everything is mentioned here. बाकी सारा सिलेक्शन प्रोसीजर इन्होंने क्या बता रखा है कि सिलेक्शन प्रोसीजर में शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा, इंटरव्यू लिया जाएगा, supplemented with the written test भी होगा अगर नेसेसरी पड़ा तो, नहीं तो फिर इंटरव्यू होने वाला है। तो ये सारी बातें इन्होंने बता रखी है। आपको टिकट्स प्रोवाइड की जाएगी टू एंड फ्रो के लिए। यहाँ पर आप डेट्स देख सकते हैं, लास्ट डेट थर्टी तारीख की है, तो फटाफट अप्लाई कर दीजिए। पाँच से छ-, सोलह मई तक जो है कैंडिडेट्स की लिस्ट आ जाएगी। फिर यहाँ पर अगर हम देखें बायोलॉजिकल साइंसों का जो इंटरव्यू होगा वो बीस से चौबीस तारीख, बाईस से चौबीस तारीख तक रहने वाला। तो आप अप्लाई कर सकते हैं गाइस, इंस्टीट्यूट फेलोशिप अवेलेबल है, अच्छी चांस है। NISER बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है, अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। और ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा guys. Thank you so much guys, bye bye, take care.